वेल, एक इंडिकेटर की पूरे ट्रेडर्स कम्युनिटी में बहुत ज़्यादा डिमांड होती है सीखने के लिए, खासकर कोई नया अगर ट्रेडर बनता है तो उसे बिगनर लेवल से सीखना होता है कि भैया bollinger bands बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, बट इन्हें यूज़ कैसे किया जाता है, ये होते क्या हैं। तो आज हमारे साथ बैठे हैं मिस्टर अमित जैन, जो कि एक सेबी रजिस्टर्ड प्रोफेशनल है, जो कि आपको बताने वाले हैं कि आपको किस तरीके से bollinger bands को यूज़ करना है।
जी।
इनफैक्ट आप इससे किस तरीके से पैसा भी बना सकते हैं अगर आप इसे ढंग से यूज़ कर पाए तो। सो, शुरू करते हैं Amit ji with your this video.
ji. जी, पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि बोलिंगर बैंड होता क्या है। बोलिंगर बैंड एक ऐसा इंडिकेटर है जो हमें बाजार का एक्सपेक्टेड वोलेटिलिटी डिफाइन करके देता है, यानी कि अगर बाजार ऊपर जा रहे हैं तो कहाँ पर रुक सकते हैं और अगर नीचे टूट रहे हैं तो कहाँ तक टूट सकते हैं।
Right.
लेकिन यहाँ पर एक ग्लिच है, कभी-कभी बाजार में एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी ब्रेकआउट्स आते हैं जहाँ पर लोगों के यूजुअली स्टॉप लॉस ट्रिगर होते हैं।
राइट.
दो ही चीज़ हो सकती है, एक तो कोई बड़ी रैली कैपिटलाइज हो जाए या फिर बाजार में स्टॉप लॉस ट्रिगर हो। तो हम यहाँ पर वो, वो पॉइंट सीखने को और आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे कि वो बड़े पॉइंट को कैसे कैपिटलाइज करना है। तो चलिए मैं आप लोगों को ले चलता हूँ अपनी स्क्रीन पर। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं अपने चार्ट पर। आज मैं आप लोगों को बोलिंगर बैंड यूज तो करना सिखाऊंगा, लेकिन इस तरह से सिखाऊंगा जो आप लोगों ने पहले कहीं नहीं सीखा होगा। सपोर्ट रेजिस्टेंस के साथ बोलिंगर बैंड को कैसे यूज करते हैं, कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि बाजार कब ओवरबॉट है, कब ओवरसोल्ड है, कब बाजार रैली देने वाला है, कब बाजार एक बड़ा करेक्शन देने वाला है, सब आइडेंटिफाई करना सीखेंगे हम इस वीडियो में। तो देखिए ये बोलिंगर बैंड है। बोलिंगर बैंड टर्म किस लिए यूज होता है मार्केट के charts में, टेक्निकल में? बोलिंगर बैंड हमें बताता है कि मार्केट की कितनी वोलेटिलिटी एक्सपेक्टेड है, कहाँ तक बाजार टूट सकते हैं और कहाँ तक बाजार बढ़ सकते हैं। तो जैसा पुष्कर जी ने कहा, यहाँ पर तीन बोलिंगर बैंड की लाइनें दिख रही है, एक लोअर, लोअर बोलिंगर बैंड, एक अपर बोलिंगर बैंड और एक middle Bollinger band. Middle Bollinger band usually अगर मिडिल बोलिंगर बैंड के ऊपर कैंडल बन रही है तो बाजार अपर बोलिंगर बैंड को टेस्ट करने के लिए रेडी रहता है, और अगर लोअर बोलिंगर बैंड के नीचे बाजार चल रहा है तो बाजार लोअर बोलिंगर बैंड को टच, मिडिल बोलिंगर बैंड के नीचे चल रहा है तो बाजार लोअर बोलिंगर बैंड को टच करने के लिए रेडी रहता है। ये बेसिक साइकोलॉजी है और ये बेसिक कॉन्सेप्ट है बोलिंगर बैंड का। तो अब हम समझते हैं कि बाजार में बोलिंगर बैंड कितने टाइप के ट्रेड सेटअप को आइडेंटिफाई करने में मदद करते हैं और आप किस तरह के मूवमेंट्स को एंजॉय कर सकते हैं।
एक बार के लिए ना सर बॉलिंजर बैंड हटा दीजिए। अच्छा, कुछ लोग बॉलिंजर बैंड बोलते हैं, कोई लोग बॉलिंगर बैंड बोलते हैं, एक बार के लिए हटाइए उसे।
तो मैं ये बोलिंगर बैंड को हटा देता हूँ।
आ, एक सेकेंड, अब हटाइए आप, तो इसे हटाइए।
तो ये बोलिंगर बैंड का आपका ये बोलिंगर बैंड हट चुका है।
हाँ, तो ये बेसिकली नेक चार्ट ही है। इसके अंदर रेजिस्टेंस लेवल, सपोर्ट लेवल और एक मैजिकल फिगर की लाइन दिख रही होगी आपको। ये हमने एपिसोड वन में कवर करा था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पे लेंगे, उसे जाके आप देख सकते हैं। सो पॉइंट नंबर टू क्या है कि अभी एक नेक चार्ट है, हम सिंपल वहां पर आप देख सकते हो जो डिफॉल्ट सेटिंग है bollinger bands की, हम वो यूज़ कर रहे हैं। तो आप लगा दीजिए सर bollinger bands को। तो जैसे कि सर ने आपको बता दिया कि इसमें आपको तीन लाइनें आ गई, अब आपको एक क्लाउड टाइप की एक शेप दिख रही है, एक बबल टाइप की फॉर्मेशन दिख रही है। अब बट इससे ट्रेड कैसे करना है इसे समझते हैं।
तो मैं आप लोगों को अपने स्टाइल में बोलिंगर बैंड बना के भी दिखाता हूँ।
जी।
तो देखिए दो तरह से बोलिंगर बैंड बन सकते हैं।
हम्म।
एक तो ये बोलिंगर बैंड बन सकता है। ये बोलिंगर बैंड यूजुअली हमें ये बताता है कि बाजार साइडवेज एक्सपेक्टेड है, लेकिन ये जितना नैरो होता चला जाए धीरे धीरे वैसे ही वो बताने लगता है कि बाजार में एक ब्रेकआउट आने की संभावना है।
जी। जी।
तो जब बाजार इस रेंज पे चल रहा है तब तो आप साइडवेज मार्केट को एंजॉय कर सकते हैं।
हम्म।
तो देखिए जैसे बाजार में बोलिंगर बैंड ऊपर का और नीचे का upper Bollinger band lower Bollinger band एकदम नैरो हो चुका था। ये नैरो होने के बाद ये फटा है बाजार, यानी कि ये हमें बताता है कि बाजार में एक ब्रेकआउट एक्सपेक्टेड है। अब ये तो आप लोग सब समझ जाते हैं, सब समझ जाएंगे, लेकिन जो ये वीडियो देखा है ना वो ये समझ जाएगा कि किस बाजू में किस साइड का ब्रेकआउट आने वाला है।
जी।
जैसे देखिए आप मैक्सिमम कैंडल ये, ये एकदम नैरो हो गया था, उसके बाद जितनी भी ये एरिया की कैंडल है ये सपोर्ट के ऊपर बनी हुई है,
यहाँ पे मैं एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, आप जब bollinger bands को नॉर्मली समझते हैं तो आपको ये समझ आता है कि जब भी बैंड नैरो होगा तो वो फटेगा, बट वो किस साइड फटेगा ये नहीं पता होता। बट जब सर बता रहे हैं कि हम सपोर्ट रेजिस्टेंट, रेजिस्टेंस के लेवल्स को यूज़ कर रहे हैं, तो इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बोली है, हो सकता है आपने मिस कर दी, मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ कि ये जो कैंडल्स बनी है ये सपोर्ट के ऊपर बनी है। तो यहाँ से अभी आपने देखा कि वहां पर तो फट गया, उसके बाद का भी एक बड़ा मूव हो सकता है जो हो सकता है लोग मिस कर दें,
ये वाला, राइट।
यस। तो अभी वहां से एक ब्रेकआउट आया, वो ऊपर की साइड आ गया, हो सकता है आप लोग रेडी थे, कुछ लोगों ने छोटा मूव कैप्चर किया, पर उसके बाद क्या इसे समझते हैं। और यहाँ पर एक और चीज मुझे दिख रही है जो शायद सर भी कवर कर लेंगे इसके बाद वाले स्टेप में। कंटिन्यू सर।
तो देखिए अब यहाँ तो एक बाजार नैरो हो गया था, तो आप लोगों को ये पता था कि ये बाजार साइडवेज है, तो ये स्कैल्पर trading करने वालों के लिए मोमेंटम जो छोटे-छोटे ट्रेड उठाना चाहते हैं उनके लिए बेस्ट टाइम होता है। लेकिन यहाँ पर आप कैंडल्स भी काउंट करिएगा। सपोज मान लेते हैं यहाँ पर 10 कैंडल बनी हुई है, अगर 10 कैंडल में से 7 कैंडल सपोर्ट के ऊपर बनी है और एक आध दो कैंडल सपोर्ट के नीचे बनी है, तो भी हमारा वो मेजर जो वेट है वो बायर का वेट ज़्यादा दिख रहा है या फिर सपोर्ट के ऊपर स्टेबिलिटी बता रहा है। तो ये हमारे को यहाँ से एक क्लैरिटी मिल गई। एक तो नैरो हो गया था बाजार, साइडवेज था, और उसके बाद किस बाजू में इसका ब्रेकआउट आने वाला था ये भी हमें आइडेंटिफाई हो रहा है। तो आप
कि सपोर्ट के ऊपर है तो generally buyers are strong.
yes Yes support के ऊपर है, तो आप इस रैली को के लिए पहले ही तैयार थे कि बाजार यहाँ से यहाँ तक जा सकते हैं। तो आपका ये एक, एक स्ट्रेटेजी यहाँ पर ये हो जाता है। ये स्ट्रेटेजी नंबर 1 कि बाजार साइडवेज है, आप लोगों को मोमेंटम एंजॉय करना है। स्ट्रेटेजी नंबर 2, आप इस रैली को कैपिटलाइज कर सकते हैं इस सपोर्ट के ऊपर की स्टेबिलिटी पर। तीसरी स्ट्रेटेजी, ये, ये बोलिंगर बैंड के आसपास बाजार ने ये फॉल दिखाया है। तो यूजुअली जब बाजार नीचे से ऊपर आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं तो एग्जॉस्ट होंगे, प्रॉफिट बुकिंग आएगी, ट्रेंड रिवर्सल होगा, कुछ भी हो सकता है बाजार में। तो आप इस बोलिंगर, अपर बोलिंगर बैंड के आसपास जब एक बड़ी कैंडल बन चुकी है और उसके बाद इस कैंडल की टॉप को नेक्स्ट कैंडल ने अभी तक तोड़ा नहीं है, तो यहाँ से आप सेलिंग इनिशिएट कर सकते थे इस पॉइंट से।
हम्म।
आप बाजार देखिए आज कहाँ पर है, यानी इसके ऊपर के स्टॉप लॉस से आपने पोजीशन बिल्टअप करी शॉर्ट की 44,600 के आस 650 के आसपास और 44,250 के आसपास का लो पोस्ट कर चुकी है इसके ऊपर के स्टॉप लॉस से।
जी।
तो ये स्ट्रेटेजी नंबर थ्री बनाती है हमारी बोलिंगर बैंड की थ्योरी। चौथी भी एक है जो अभी हमारी बैक स्टेज बात हो रही थी पुष्कर जी के साथ, पुष्कर जी को भी वो स्ट्रेटेजी बहुत अच्छी लगती है, आई होप आप सभी को भी अच्छी लगेगी। कभी कभी क्या होता है, बाजार के बोलिंगर बैंड के बाहर एक कैंडल की फॉर्मेशन हो जाती है, हम उसका भी एग्जाम्पल दिखाने की कोशिश करते हैं।
एक तो मुझे यहीं पर दिख रहा था, फिर वो डेली टाइम फ्रेम पर ले लेंगे। यहाँ पर मैं ही दिखा देता हूँ, बहुत छोटा सा एग्जाम्पल यहाँ पर दिख रहा है।
जी।
तो बेसिकली होता क्या है कि अगर एक एग्जाम्पल यहाँ पर आप देखिए, ये जो ग्रीन कैंडल है और उसकी भी अगली कैंडल जो है, ये दोनों बाहर बनी हुई है।
एग्जैक्टली
जब भी आपको बॉलिंजर बैंड के बाहर कोई कैंडल दिखे तो बस आप अलर्ट हो जाइए कि उसके बाद अलर्ट मतलब कि वहाँ से दोबारा से बाउंस बैक अंदर की तरफ होगा। तो अगर ये नीचे बनती कैंडल तो हम ऊपर के लिए अलर्ट हो जाते हैं, और ये ऊपर बनी है तो हम नीचे के लिए अलर्ट हो गए। और उसके बाद एक छोटा सा आपने देखा कि एक छोटा सा यहाँ से सेलिंग नीचे आई है।
यस, डेली में अगर ये मिल जाए तो ये समझ जाइए सोने पे सुहागा है।
अब अगर इसे हम डेली टाइम फ्रेम पर जाएँगे, यस यस जी।
तो जो मैं अभी आप लोगों को बता रहा था फोर्थ स्ट्रेटेजी, ये तो एकदम सोने पे सुहागा है।
हम्म
मैंने तो इसको फेल होते हुए कभी नहीं देखा है, लेकिन कंप्लायंस के इशू की वजह से फिर भी कहूँगा सेवेंटी टू एटी परसेंट ये काम करती है।
हम्म।
क्या पुष्कर जी सही है ना?
नहीं, एक्चुअली करती सेवेंटी एटी परसेंट है, बट हम जब जनरली बड़े टाइम फ्रेम्स पर देखते हैं, लोग छोटे टाइम फ्रेम पर देखते हैं, तो छोटे टाइम फ्रेम पर कभी-कभी फेल भी हो जाती है, ऐसा नहीं नहीं होगी, और
यस जी जी, छोटे टाइम फ्रेम पर शायद फेल हो सकती है, होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
ज़्यादा होते हैं। और ऐसा नहीं कि बड़े टाइम फ्रेम में कभी फेल नहीं होगी, बट यस ये है कि एक्यूरेसी काफ़ी ज़्यादा है, एट्टी परसेंट प्लस एक्यूरेसी बोलना गलत नहीं रहेगा।
यस, फिर भी एक और पॉइंट मैं ऐड करना चाहूँगा ये यहाँ पर कि अगर ये कैंडल कभी आप लोगों को फ्राइडे क्लोजिंग पर ऐसा संभावना बताए कि भाई मैं ये मान लीजिए बाजार, अभी तो मुझे एग्जैक्ट डेट नहीं मालूम इस कैंडल की, लेकिन अगर ये कैंडल फ्राइडे को,
हम्म। हाँ बोलिए बोलिए आप।
अभी हमें क्या होता है जब हम एक्सपर्ट हो जाते हैं तो हम आगे की भी चीज़ों को प्रिटेंड करने लगते हैं कि बाजार मोस्ट लाइकली ऐसा होने वाला है।
ये है छब्बीस तारीख सर, छब्बीस को थर्सडे था सर।
26 तारीख को थर्सडे था तो ये वैलिड है, यानी अगर ये फ्राइडे रहता तो हमें इससे थोड़ा सा नज़रअंदाज करना चाहिए।
हम्म। जी।
क्यों कह रहा हूँ, उसके पीछे भी लॉजिक देता हूँ, क्योंकि ये, ये तो बाजार की कैंडल्स रुकी हैं, लेकिन ये टाइमली चल रहे हैं, ये स्टैंडर्ड डेविएशन पे चलते हैं, ये टाइम, टाइम के साथ ट्रेवल करते हैं। तो ये फ्राइडे को अगर होता है तो सैटरडे संडे दो दिन का टाइम मिल जाता है और ये बोलिंगर बैंड यहाँ ट्रेवल करके आ जाता है। लेकिन अगर ये फ्राइडे को छोड़कर किसी भी दिन में हो तो ये 80% टाइम बाजार ओवरसोल्ड टेरिटरी में मैं जा चुका हूँ ये बताता है। और उसके साक्षात एग्जाम्पल मुझे रिसेंटली दिख गया है। या आप ये देखिए इस कैंडल को, ये कैंडल आउट पूरी बाहर है, एक, एक बार भी यानी इसने बोलिंगर बैंड को टच ही नहीं किया।
ये पूरी बाहर है, टच नहीं हो रही। हम्म।
तो ये मोस्टली ये बताता है कि बाजार नेक्स्ट टाइम यानी दूसरे दिन या फिर अगले trading सेशन, सेशन में ये बाजार बोलिंगर बैंड के अंदर आ जाएगा। ये ओवरसोल्ड टेरिटरी बता दिया। तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर अगर आप फुल कैपेसिटी से भी काम करेंगे, फुल कैपेसिटी से भी ट्रेड लेंगे, तो भी हाथ से होने की संभावना 80% तो नहीं रहेगी।
जी। हम्म।
तो बाजार अगर यहाँ पर आपने कोई पोजीशन बिल्टअप की बाय की, हालांकि मुझे पता है कि इस जोन पर जब बाजार गिरता है,
और तीन बार आप गिरती हुई कैंडल्स बड़ी बड़ी देख रहे हो।
बड़ी बड़ी देख रहे हो तो डर लगता है। दूसरा, जब बाजार ऐसे गिरते हैं तो मार्केट में न्यूज़ जरूर होती है कि कोई ना कोई नेगेटिव न्यूज़ रहेगी, उसी को बाजार ये रिएक्ट कर रहा है।
हम्म।
तो उस न्यूज़ को देखकर, प्लस ये तीन कैंडल को देखकर, प्लस सब जगह मीडिया सुन के, सोशल मीडिया पढ़कर आप लोग एकदम डरे हुए रहते हो।
हम्म।
तो भी आप यहाँ पर इस, इस सिचुएशन में जब आप कोई पोजीशन उठाते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि लॉस होने की संभावनाएं तो कम रहती हैं, फिर भी अपने रिस्क मैनेज करके चलिएगा। अनाप शनाप ऐसा नहीं कि आपकी 10 लॉट लेने की कैपेसिटी है और आपने 50 लॉट ले लिया।
अब पॉइंट यहाँ पर यह है कि बस हम इतनी सी पॉइंट बोल रहे हैं, ये हम ये नहीं बोल रहे कि बहुत बड़ी रैली आ जाएगी। मेरा मे, मेरा पर्सनल अनुभव ये कहता है कि बेसिकली वो अगर बॉलिंजर बैंड के बाहर चलेगी कैंडल तो अंदर आने की कोशिश करेगी, और अगर वो नीचे से अगर आपको कैंडल दिख रही है तो ऊपर अंदर आने की कोशिश करेगी, तो मूव ऊपर की तरफ आएगा।
बाउंस बैक करता है बाजार। हम्म, ये चीज कॉन्ट्ररी ऊपर भी बन सकती है, यानी आपको ये, ये, ये चार्ट अगर ऊपर की तरफ बन जाता कैंडल तो आपको वहां पर बिकवाली करनी चाहिए, और ये नीचे बना हुआ है तो यहाँ पर हमें खरीदारी करनी चाहिए।
यस, बट फास्ट मोमेंटम में स्टॉप लॉस ऐसा नहीं कि आप नेग्लेक्ट कर दो कि अगर इस कैंडल का लो ब्रेक हो जाता है you are out.
यस, यस, Yes, अगर इस कैंडल का लो ब्रेक हो जाता, मान लेते हैं कि आपने यहाँ पर कोई पोजीशन बनाई, इस कैंडल का लो लिया। और भी मैं आप लोगों को एक चीज़ बताऊं, बताने, बताना चाहूँगा कि अगर कभी देखकर समझ ही नहीं आता कि स्टॉप लॉस किधर रखें, क्योंकि यहाँ तो खाई दिख रही है वो, वो दिन के लिए, तो भी आप पॉइंट फाइव जीरो परसेंट के आसपास का स्टॉप लॉस दिमाग में रखें और उसको मेंटेन करें।
राइट
तो आप यहाँ देखिए 42,000 से ऑलमोस्ट हमें पुल बैक मिला 43,400 का, 1400 पॉइंट Bank Nifty में वाव वाला डे हो जाता, यानी लाव माल वाला दिन हो जाता। ये लाव माल यानी हमारी टर्मिनोलॉजी में जब बहुत बड़ा प्रॉफिट हो जाता है हम उसे सिर्फ ग्रीट करने के लिए कहते हैं लाव माल।
राइट बट ये एक दिन में नहीं हो, ये एक दिन की एक कैंडल है, आप लोगों को बता दें।
तो यहाँ पर अगर ये, ये यस, ये वन डे कैंडल है, आपको एक दो चार दिन लग जाएंगे इस तरह की मूवमेंट को कैपिटलाइज करने के लिए।
राइट
तो ये स्ट्रैटेजी नंबर 4 है जो कि बेस्ड ऑन बोलिंगर बैंड है। तो दोस्तों ये स्ट्रैटेजीज सब आप लोगों को कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बताइएगा, और आप लोग क्या यूनिक सीख रहे हैं। अगर आप लोगों को इस तरह के मैजिकल लेवल्स, हम लोग सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट हैं, जो ऑल-, मुझे मेरा अनुभव ऑलमोस्ट 19 साल का है, जैसा पुष्कर जी ने पहले वीडियो वाले में, पहले वीडियो में बताया ही है, 19 सालों से मैं कंटिन्यूस इन charts को देख रहा हूँ। ऑलमोस्ट मैंने 15-18 साल चौदह से पंद्रह घंटे दिन में charts देखे हुए हैं, एनालाइज किया हुआ है, उसके क्रैक्स निकाले हुए हैं, ऑब्जर्व किए हुए हैं, जो कंक्लूजन आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। इन लेवल्स को अगर आप लोगों को लेना है, हमारी रिसर्च एडवाइजरी लेनी है, ऑलमोस्ट 15,000 प्लस क्लाइंट्स को हम लोग सर्व करते हैं। तो अगर आप लोगों को इन लेवल्स को एंजॉय करना है तो आप लोग वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी डिटेलिंग दी हुई है। और हाँ, अगर आप लोग ऑप्शंस में काम करते हैं, स्पेशली Nifty Bank Nifty में, तो ऑप्शंस के डेली कॉल्स हमारी तरफ से फायर किए जाते हैं। नीचे दिए हुए नंबर पर संपर्क करके आप हमसे कनेक्शन स्टेब्लिश कर सकते हैं। यहाँ पर Nifty Bank Nifty के ऑप्शंस के साथ साथ स्टॉक्स ऑप्शंस की भी रिसर्च दी जाती है और चारों सेगमेंट कवर किए जाते हैं, चारों करेंसी के पेयर कवर किए जाते हैं, एमसीएक्स कवर किया जाता है। एमसीएक्स में natural gas, gold, silver, copper, zinc, crude oil, इन सारे इन सब की रिसर्च दी जाती है with proper guidance, support, resistance, stop loss, trend, magical levels, क्या एक्सपेक्टेड है बाजार में, सब बताया जाता है। तो देर मत करिए, नीचे दिए हुए नंबर पर संपर्क करिए।
डेफिनेटली अगर आप सर की एडवाइजरी सर्विसेज लेना चाहते हो सर की कंपनी की तरफ से, तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और आपसे मिलेंगे हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप इस वीडियो को शेयर कीजिए, अपना प्यार देने के लिए आप लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि भी आने वाली वीडियोस में ये जो आप सीख रहे हो ना, ये सबका कॉम्बिनेशन यूज होने वाला है। So do not go anywhere, subscribe this channel, click on the bell icon. We will see you in the next video. Till that time, you go self made and Jai Hind.